हमारी आज की कहानी है सेर का आसन सेर जंगल का राजा होता है वै अपने जंगल में सब को डरा कर रहता है सेर भयंकर और बलसा ही होता है एक दिन शहर का राजा जंगल में घूने गया सेर ने देखा राजा हाती पर आसन लगा कर बैठा है सेर के मन में भी हाती पर आसन लगा कर बैठने का उपाय सूझा सेर ने जंगल के सभी जानवरों को बताया और आदेश दिया कि हाती पर एक आसन लगाया जाए बस क्या था जट से आसन लग गया सेर उचल कर हाती पर लगे आसन में जा बैठा हाती जैसे ही आगी की ओर चलता है आसन हिल जाता है और सेर नीचे धड़ाम से गिर जाता है सेर की टांग तूट गई सेर खड़ा होकर कहने लगा पैदल चलना ही ठीक रहता है आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें